हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप भी इस्तेमाल करते हो व्हाट्सएप या आपके व्हाट्सएप से कोई पीडीएफ आया हुआ है और वो ओपन नहीं हो रहा है, यानी कि आप कॉलेज क्लासेस या आपका जो कोई पीडीएफ है जो कि कहीं से आया हुआ है वो ओपन नहीं हो रहा है, खुल नहीं रहा है, तो उसे हम ओपन कैसे करें। और साथ ही में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप उसे सेव कैसे कर सकते हो अपने इंटरनल स्टोरेज में। इसके लिए आपको सबसे पहले जाना है प्ले स्टोर में, क्योंकि कई सारे फ़ोन होते हैं उसके अंदर हम डायरेक्ट पीडीएफ को चालू नहीं कर सकते हैं। तो जाइए आप प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है ऊपर डब्बे में पीडीएफ व्यूअर लाइट। इस चीज़ को ध्यान से देख लीजिए, आपको यही सर्च करना है और एंटर कर देना है। आपके पास यहाँ पे ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। सबसे अच्छा, सबसे बढ़िया एप्लीकेशन है जिसको हम करीबन चार महीने से यूज़ कर रहे हैं। तो इसको इंस्टॉल कर लीजिए और इंस्टॉल करने के बाद आप जाइए अपने व्हाट्सएप में, जहाँ पर आपका पीडीएफ आया हुआ है। तो हम अपने व्हाट्सएप में जाते हैं। व्हाट्सएप में जाने के बाद यहाँ पर उसका चैट ओपन कर लीजिए जिसके चैट में पीडीएफ है। और ये यहाँ पे हमारा पीडीएफ ये रहा, यहाँ पे पीडीएफ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो आपको अपने पीडीएफ पे टच करना है, यानी उसे ओपन करने की कोशिश करनी है। तो आपके पास ये वाला पेज आएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा पीडीएफ व्यूअर लाइट। आगे पीछे करके देख लीजिए, आपको ये ज़रूर मिल जाएगा। इस पर टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए, पहली बार अलाउ करने को कहेगा क्योंकि आप इसे पहली बार इस्तेमाल कर रहे हो, तो अलाउ करें। थोड़ा सा वेट करें, आपका पीडीएफ खुल जाएगा। पर बारी आती है कि हम इसे सेव कैसे करें अपने इंटरनल स्टोरेज में, ताकि हम इसे बाद में यूज़ कर सकें। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको तीन डॉट पे टच करना है ऊपर। यहाँ पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन शेयर, तो शेयर ऑप्शन पे क्लिक करें। शेयर ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा एक option copy to file manager का आइकन मिलेगा या माई फाइल्स का आइकन। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, आपको ज़रूर मिल जाएगा, स्लाइड करके चेक कर लीजिएगा। तो कॉपी टू वाले ऑप्शन पे टच करें, आपके पास ऐसा पेज आएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा इंटरनल स्टोरेज, इस पे टच करिए और यहाँ पे आप इसे पेस्ट कर दीजिए। देखिए यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन है, अगर ऊपर मिलता है तो ऊपर करें। पेस्ट ऑप्शन पे क्लिक करिए, आपका यहाँ पे पीडीएफ सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे पीडीएफ आ चुका है, हमने इसे पहले भी ट्राई करा है। तो इसे ओपन करने के लिए आपको जाना है अपने माई फाइल्स यानी फाइल मैनेजर में, जहाँ पे सारे फोल्डर आते हैं जैसे कि कैमरा, डी सी I am या बी जी एम आई। तो यहाँ पे आपको लास्ट में आपका जो पीडीएफ है वो मिल जाएगा, यहाँ पे लिखा होगा डॉट पी डी एफ। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।